कुर्सी गद्दा और विस्तर छोड़िये जमिन ही देगी जन्नत का मज़ा जब आराम के बात आते हैं तो हम मेश से जायतर लोग गद्देदार कुर्सी या नरम विस्तर का ख्याल करते हैं पर क्या आपको पता है असल में सच्चा सुखुंद जमिन पर सोने में है जी हाँ सह इसोना आपने आई है जानते हैं किसे खुर्सी गद्दा और विस्तर छोड़िये दोस्तो जमिन ही देती है जन्नत का मज़ा आज के समय में जहां होई हर कोई अधिक आराम और लगजरी की तलास में है वही जमिन पर सोने की पुराने वरंपरा अभी तक मायनों में बहतर सोने से नसीब आपकी पीड कोई सवरी सपोर्ट मिलता है बलकि यह आपके से सोने के तरीकों को भी नेचरल बनाता है दूस्तों आइए जानते हे जमीन पर सोने के अनगिनित फाइदों के बारे में जमीन पर सोना आपके सोचने की आधतों को बॉड़ी पोस्टर को बिदल सकता है पीना सोत के भी मनोविग्णियानिक कहते है कि जमीन पर लेटने एक से आरा मिलता है और हमें जमीन से जुनने में मदद मिलती है हम जब जमीन पर लेटते हैं तो हमारा सरी खुल जाता है और आरा मिलता है एलेन हेंड्रिक्स एक मनोविग्णियानिक का कहना है कि हमारा सरी मूर साथ में चलने तेहें इसलिए अगर हम कुर्सी पर जुके हुए है और सीर नीचे है तो हमें खुश रहना मुस्किल होता है वही एलन फोगेल जो मुर्म विग्नारी के प्रोफेसर है का कहना है कि जमिन पर सोने से हमें दीन बर की चिंटाओं से दूर रहने में मुद मिलती है वह कहते हैं कि आराम दे गद्धे पर आराम करने की जगज जमिन पर सोने से हम क्याज सगज होते हैं और अपने विचारों की बजाए सरी से अनुभव का दियान दिखते हैं जमिन पर सोने से हमारे सरी को वहां नेच्रल आराम मिलता है जिसकी हमें तलास होती है यह के इस तेज और तनाव वरे योग में जमीन पर सोने का रिवाद हमें वापस प्रकृति के करीब ले आता है जमीन से जुड़कर हम आपने आपको ज़्या संतुलित और सांत महसुस करते हैं जमीन पर सोने के सुर्वाद एक चटा या दरीच पिशाकर की जा सकती है पिस बेलको भी और जरू की जगा